आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारा आज का क्वेश्चन क्या है? What is electric motor? Electric motor क्या होती है हमें ये बताना है, ठीक है। तो यार electric motor ना एक सिंपल सा मशीन है। ये मशीन क्या काम करती है? एनर्जी कन्वर्जन का काम करती है। सीधी भाषा में बोलूं तो एनर्जी को कन्वर्ट करती है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। तो बोलोगे भैया ये तो अजीब चीज़ें हैं, घर में मोटर लगी होती है पानी की, तो पानी खींचती है, क्या बोल रहे हो? देखो समझ समझाता हूँ क्या हो रहा है। यहाँ पे मेरे पास एक मोटर है, ठीक है, जो भी है मशीन है, ठीक है। इस मशीन को तुम क्या सप्लाई कर रहे हो ये बताओ। तुम सप्लाई करते हो इसको इलेक्ट्रिसिटी, राइट? तुम इस मशीन को इलेक्ट्रिकल एनर्जी दे रहे हो, ध्यान रखना। तुम उस मोटर को चलाते हो ना, इलेक्ट्रिसिटी से चलती है मोटर। ये क्या करता है? ये इन रिटर्न उसका मैकेनिकल वर्क क्रिएट करता है, ये उससे मैकेनिकल एनर्जी जनरेट कर रहा होता है, ठीक है। एनर्जी जनरेट तो की नहीं जा सकती, तो ये सिर्फ ट्रांसफॉर्म कर रहा होता है इस, इस टाइप की एनर्जी को इस टाइप की एनर्जी में, ठीक है। तो अगर एक सिंपल बात करें, गाड़ियों के अंदर मोटर लगा होता है, गाड़ियों की जो टायर्स घूम रहे हैं वो उनमें मोटर लगा हुआ है, ठीक है। तो वो मोटर क्या कर रहा है, हमने छोटी छोटी वो होती है ना, आप छोटी छोटी जो खिलौने वाली कार्स होती हैं उसके अंदर उनके टायर्स को, रिमोट कंट्रोल कार्स, उनके टायर्स को घुमाने के लिए मोटर लगी होती है। वो मोटर करती क्या है, इसी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लेती है और उसको मैकेनिकल एनर्जी में यानी कि रियल मोशन में कन्वर्ट कर देती है। समझ रहे हो? जैसे पंखा चल रहा है तो पंखा कैसे चल रहा है, तुमने उसमें इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी का बटन दबा दिया, अब उसमें इलेक्ट्रिसिटी जा रही है, पर उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी से अब वो चीज मूव करने लग गई ना, मोशन में आ गई। मोशन का मतलब मैकेनिकल एनर्जी आ गई उसके अंदर। कहाँ से आई? ये तो नई तरह की एनर्जी है, उसने कुछ नहीं किया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को इसमें कन्वर्ट कर दिया। तो इसी डिवाइस को बोलते हैं electric motor. आप कुछ लग रहा है कि हाँ ये होता है सीन, ठीक है। इसकी कंस्ट्रक्शन के ऊपर हम लोग अभी नहीं जाएंगे, हमें सिर्फ इतना बताना था electric motor क्या होती है, मैंने इसकी पूरी फंक्शन समझा दी, इसका मीनिंग क्या होता है। अब इसको एक बार डिफाइन कर देते हैं। Electric motor, electric motor is a device which converts converts electrical energy into electrical energy into mechanical energy, simple, ठीक है। तो ये होता है electric motor, that's all. इसकी कंस्ट्रक्शन वगैरह भी है, बट हम उतना डिटेल में नहीं जाएंगे, ये वन मार्क का क्वेश्चन है, हमने इसको एक्सप्लेन कर दिया और I hope आप समझ भी आ गया होगा कि हाँ इसका काम क्या होता है, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।